दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1998 में रिलीज हुई चार बड़ी फिल्मों के बारे में। जानेंगे इन सभी फिल्मों के Box Office collection के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं सुनील शेट्टी की विनाशक फिल्म के बारे में। तो तीस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। सुनील शेट्टी, रवीना टंडन और डैनी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था रवि देवन ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को मार्कुस ने। और 6 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर 6 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 11 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर फ्लॉप साबित हुई थी। चलिए अब बात करते हैं मिथुन चक्रवर्ती की चांडाल फिल्म के बारे में। तो 13 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई थी यह फिल्म। मिथुन चक्रवर्ती, Asrani, Sneha और रामी रेड्डी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था टीएलवी प्रसाद ने। मात्र 2 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर 4 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 6.5 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर सेमी हिट साबित हुई थी। चलिए अब आपको बताते हैं अक्षय कुमार की बारूद फिल्म के बारे में। तो 7 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अक्षय कुमार, राखी गुलजार, रवीना टंडन और अमरीश पुरी इस फिल्म में अहम किरदारों में थे। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था प्रमोद चक्रवर्ती ने। 5 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर 4.5 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 8 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर फ्लॉप साबित हुई थी। चलिए अब आपको बताते हैं अजय देवगन की जख्म फिल्म के बारे में। तो 25 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अजय देवगन, पूजा भट्ट और sonalibendre इस फिल्म में अहम किरदारों में थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था maheshbhatt ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को poojabhatt ने। 4 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर 4 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 7 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर फ्लॉप साबित हुई थी। तो दोस्तों इन चारों फिल्मों में आपको सबसे ज्यादा कौन सी फिल्म पसंद आती है कमेंट में जरूर बताइएगा।